Foodie welcome to my channel. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं कांदे पोहे की रेसिपी जो बनाने में है आसान, खाने में हेल्दी और टेस्टी तो बहुत ही होती है और breakfast के लिए तो ये सबसे अच्छा ऑप्शन है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
सबसे पहले हम लोग पैन को गर्म कर लेंगे, उसके बाद एक से दो टेबल स्पून तेल डाल देंगे। यहाँ पे ज़्यादा तेल की दरकार नहीं है, कम तेल में भी बहुत अच्छा poha बनकर रेडी हो जाता है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे मूंगफली को भून लेंगे। आप चाहे तो मूंगफली को बिना तेल के भी रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे तेल में मैं भून ले रही हूँ और इसे लाल होने तक भूनना है। उसके बाद हम लोग इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे यहाँ पे मैंने मूंगफली को एक अलग प्लेट में निकाल लिया है। उसके बाद सेम पैन में सेम तेल, मैंने कुछ भी तेल एक्स्ट्रा ऐड नहीं किया है। इसमें हम लोग ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। यहाँ पे मैंने काजू और किशमिश का यूज़ किया है। poha में जो काजू किशमिश का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा अगर आपने आज तक ट्राई नहीं किया है तो। यहाँ पे हल्का, ज़्यादा नहीं, दस से पंद्रह सेकेंड इसे सौते कर लेंगे। उसके बाद इसको साइड कर देंगे। इसमें हम लोग डालेंगे एक टेबल स्पून राई, एक छोटी टेबल स्पून उड़द दाल। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो हल्का ये दोनों को डालकर हम लोग इसे तड़कने देंगे, सबके साथ मिला के तड़कने देंगे। उसके बाद हम लोग इसमें डाल देंगे करी पत्ता। यहाँ पे मैंने बारह से पंद्रह करी पत्ता का यूज़ किया है। बिना करी पत्ता का poha तो अधूरा ही समझिए। इसके, इसे भी हम अच्छे से तड़कने देंगे। उसके बाद हम लोग इसमें डाल देंगे बारीक कट की हुई हरी मिर्च। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च एकदम ऑप्शनल है, अगर आप, आप चाहे तो डाल सकते हैं, वरना इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये हमारा जो मसाला तड़क चुका है, अब हम लोग इसमें डाल देंगे बारीक कट किए हुए प्याज और इसे भी अच्छे तरीके से भून लेंगे। तो सभी के साथ हमें इसे भूनना है। हमें यहाँ पे कांदे को ना ज़्यादा गलाना है सब्जियों की तरह और एकदम कच्चा भी नहीं रखना है। इतना करना है कि जो इसका कांदे का जो कच्चापन है वो निकल सके, इतना ही हमें इसे फ्राई करना है। उसके बाद हम लोग इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक इतना डालिएगा कि ये मसाला भी उसमें घुल जाए और जो हम लोग poha डालेंगे उसमें भी अच्छे तरीके से कोट हो जाए। देन उसके बाद एक बड़ी टेबल स्पून भरकर हल्दी पाउडर, और हल्दी पाउडर भी हमें थोड़ा एक्स्ट्रा डालना है क्योंकि हमें पोहे के लिए भी इसी से मसाले में हम लोग भूनेंगे। तो दोनों को डालकर मैंने यहाँ पे अच्छे तरीके से भून लिया है। करीबन करीबन हम लोग चालीस से पचास सेकेंड हम लोग दोनों को भून लेंगे। ज़्यादा हमें यहाँ पे कुछ भी भूनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि नमक है, हल्दी पाउडर है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे poha डाल देंगे। मैंने poha को अच्छे तरीके से धोकर इसका जो पानी है वो अच्छे तरीके से निचोड़ कर हमने यहाँ पे पैन में पोहे को डाल दिया है और अच्छे से सबको चला लेंगे। बीच में हम लोग यहाँ पे जो हमने मूंगफली फ्राई किए थे वो डाल देंगे और फिर से इसे अच्छे से चला देंगे। एक टेबल स्पून लास्ट में हम लोग डालेंगे नींबू का रस। नींबू के रस से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। और उसके बाद सभी को अच्छे तरीके से मिलाकर लास्ट में धनिया पत्ती डालकर हम लोग एक बार और इसे मिला लेंगे।
कुछ कुछ चीज़ें जो है का रस मैंने डाला था वो रिकॉर्ड नहीं हो पाए तो उसके लिए सॉरी, बट एक टेबल स्पून आप छोटी टेबल स्पून नींबू का रस डालिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है।
जैसे नींबू
तो सबको मैंने अच्छे तरीके से मिला लिया और देखिए कितनी खिली खिली ये जो हमारी poha है वो रेडी हो चुकी है, बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं। और लास्ट में मैंने इसमें अनार के दाने डाल दिए। अगर आपके पास है अवेलेबल तो आप ज़रूर डालें, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा।
ये हमारी।
poha रेडी हो चुकी है, बिल्कुल कम टाइम में आसानी से बनने वाला ये breakfast है और सबको बहुत ही पसंद आती है।